मम्मी, दिवाली आ रही है, तो मैं सोसे थी एक अच्छी सी ड्रेस रिजाइन कराओं उस ही टेम पर आई है, ये ले मेरे दिवाली की पिछल साल के सारी, इससे तू पहन लेना हाँ और आप क्यो पहनोगी? बेटा मेरा क्या है, मैं इस साल भी नहीं सारी पहनोंगी और मैं पुरानी, अब देखना, मैं इस पुराने सारी ही कितनी सुन्दर ड्रेस बनाती हूँ और आप लोग इसका वेट कर रहे हो, जल्दी से वीडियो को एक लाग लाइक करो, और वीडियो एंजॉय करो तो चलो ममी की इस पुरानी सारी से एक सुन्दर सा लहंगा बनाते हैं सबसे पहले फैबरिक को इस तरह से फोल्ड करके, अपने अकॉर्डिंग इसके मेजर्मेंट करके इसे कट कर लेंगे और सेम मेजर्मेंट में अस्तर को भी कट कर लेंगे अब बस अस्तर को फैबरिक के अंदर इंसर्ट करके सिलाई कर देंगे अब इसके बेल्ट बनाने के लिए हमने एक अस्तर को इस शेप में कट करके इसके उपर वाले पाट पे स्टेच कर दिया अब बस हम इसके अंदर इलास्टिक इंसर्ट कर लेंगे अब इसके नीचे सुन्दर सी लेस लगा लेंगे मेरे नापके लेंगे को सिलाई में दिखाने में थोड़े दिक्कत हो रहे थी इसलिए हम नहीं आप छोटा लेंगा दिखाया है ताकि आपको समझ भी आजाए और यही स्टाफ फॉलो करके आप अपने आपका लेंगा भी बना लें तो लग रहा है ना इसे देख कि जैसे मैं नहीं इसे किसी बड़े डिजाइनर से डिजाइन करवाया है जब मैं इसे दिवाली पे पहनूगी ना मेरी फ्रेंड्स हो इसे देखती ही रह जाएंगी लेंगा तो बन गया अब इसके लिए ग्रोपटा भी बना लेते हैं इसके लिए हमें चाहिए एक फैब्रिक्स और इसे हम इस तरह से मेजर करके कट कर लेंगे अब इस कटे हुए फैब्रिक को एक के उपर एक रखके इस तरह से स्टिच कर लेंगे उपर के दो पार्ट समने एक्स्ट्रा कट की हैं ताकि यह हमारे बाद में काम आ सके अब फैब्रिक को एक की उपर एक रख के इस तरह से चुननट बनाते हुए हम इसे स्टिच कर लेंगे अब जो उबर का सिलाई वाला पार्ट है इसे दूसरे फैब्रिक की मदद से इस तरह से कवर कर लेंगे अब इसे फिनिशिंग देने के लिए इसके उपर हम एक पतली सी ले स्टिज कर लेंगे और नीचे वाले हिस्से में पीको कर लेंगे चलो जी हमारे डिजाइनर लेंगे के साथ एक फैंजी डुपट्टा तयार है लेंगे डुपट्टा तो बन गया अब इस पुराने ब्लाउस का भी कुछ कर लेते हैं अब बस लेस को ब्लाउस के बैक और नीचे वाले हिस्से में स्टिच कर लेंगे तो लो जी लेंगे डुपट्टे के साथ हमारे पुराने ब्लाउस भी नया बन गया है तूने मेरी अनमर से पैसे चुराए तो इस घर में नए कपड़े से मेरी पहनूंगी अरे मम्मी आपी की पुराने साड़ी से बन वाया है अब आप इतने कंजूस हो तो नए चीज़े कहां चलाऊंगी ये पुराने को ही नया बना दिया ये देखो तो चलो अब ड्रेसे मैचिंग एरिंग दे बना ले दे हैं जिसके लिए हमें चाहिए इंपस ये सारा सामान पहले हम वायर में बीट्स को पी रो लेंगे सबसे पहले हम बनाएंगे इसका ये वाला पार्ट जिसके लिए हम लेंगे एक फैबरिक का टुकडा और उसके अंदर बीट्स को रखके इस तरह से कवर कर देंगे अब एक पतले वायर में छोटे बीट को पिरो के इसे बड़े वाले बीट में से निकाल लेंगे और इस पेग एंड केप लगा के इसे सिक्यॉर कर लेंगे अब जिस वायर में हमने बीट्स पिरो हो थे उसकी मदब से इस वायर रिंग को कवर कर लेंगे अब इसके नीचे के हिस्से में लटकन और उपर हूप लगा देंगे अगर आपके पास एरिंग बनाने का सामान नहीं है तो कोई बात नहीं आप अपने पुराने एरिंग का सामान भी यूज कर सकते हो अरे हमारी सैंडल तो रही गई वो क्या पुरानी पहनेंगे तो चलो उसे भी तोड़ा डेकोरेट कर लेते हैं इसके लिए हमें चाहिए पुरानी सैंडल लेस और कुछ शेल सबसे पहले लेस को तीन हीस्तों में कट करके इस तरह से आपस में स्टिच कर लेंगे इसके बाद शेल्स को लेस के रीचे इस तरह से स्टिच कर लेंगे अब बस इससे सैंडल के ऊपर स्टिच कर देंगे बस इसी तरह से दूसरा पेर भी तयार कर लेना है लो जी सैंडल भी तयार है तो मेरी दिवाली की तयारया तो हो गई अब आप लोग भी कर लीजे, मैं तो चली दिवाली बनाने अरे बेटा मुझे तो पता ही था तुम कुछ न को जुगार तो खरी लोगी इसलिए तो नीजी लाए मैंने कपड़े मेरी बमी ने तो चाला की दिखा कर मुझ से ही ने ट्रेस बनवाली आप भी थोड़ी मेहनत कर दो और वीडियो को लाइक कर दो अब बेटी ने इतनी मेहनत किये तो कर दो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब तब तक के लिए अच्छा सुन बेटा अपने पापा को भी नया कर दे ना what क्या व्मी अद्ट बढ़ना व्मी कि बढ़ना बीद